जय हिंद, नमस्कार मेरे शेर शेरनियों, लाडलो और लाडलियों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल ARMY ACADEMY पर। दोस्तों आज का ये वीडियो स्पेशली बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो आप सभी के लिए। जितने भी बच्चे मेरे से बहुत सारे बच्चे पूछते हैं कि सर हमको तुक्का लगाना चाहिए कि नहीं SSC GD exam PAPER में, SSC GD 2021 के PAPER में तुक्का लगाए या नहीं, और लगाए तुक्का तो कैसे लगाए ताकि हमको फायदा हो। लाडलो ये मैं आपको अपने अनुभव और अपने तजुर्बे से बता रहा हूँ, इसकी कोई ये बात नहीं है कि फिर आप बोल दोगे सर आपने हमको बताया था हमने आपकी वजह से तुक्का लगा दिया, ठीक है। यहाँ पर मैं सिर्फ आपको अपना अनुभव शेयर कर रहा हूँ और आपके समक्ष कुछ बातें रखूंगा जो आपको अगर अच्छी लगती है तो आप उनको फॉलो कर सकते हो, यकीनन आपको फायदा होगा, ठीक है। साथ ही अगर आप चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए लाडलो, और SSC GD की तैयारी कर रहे हो तो हमारा जो दूसरा चैनल है COMMANDO ACADEMY के नाम से, तो उससे जरूर जुड़ जाइए लाडलो। वहाँ पर हर रोज रात 8 बजे मेरी रीजनिंग की क्लास होती है शानदार, उसमें आप जरूर जुड़िएगा। और COMMANDO ACADEMY का APPLICATION है यूट्यूब PLAY STORE पे लाडलो, PLAY STORE पे आप COMMANDO ACADEMY का जो APPLICATION है उस पर जाके डाउनलोड कर सकते हैं। SSC GD की टेस्ट सीरीज मात्र 50 रुपये में अंतिम वार, ठीक है। और SSB head constable की टेस्ट सीरीज भी वहां पर अवेलेबल है लाडलो। अब देखिए तुक्का लगाना चाहिए या नहीं लगाना चाहिए, किस कंडीशन में लगाना है किस कंडीशन में नहीं। लाडलो देखिए, मान लीजिए आप जिस भी स्टेट से बिलोंग करते हो, चाहे कोई से भी स्टेट से बिलोंग करते हो, आपको वहां पर 2018 वाली मेरिट का तो अनुभव है ही, या 2015 SSC GD merit का अनुभव आपको होना चाहिए। अगर आपको नहीं पता है तो पता लगा लीजिए, क्योंकि मैंने इस पे वीडियो बना रखा है, वो जाके देख लीजिए, ठीक है। अब आप PAPER देने बैठे मान लो 2021 वाली इस भर्ती का, और आपके PAPER में अगर अच्छे नंबर बन रहे हैं, मान लीजिए कि आपने स्कोर कर दिया 85 या जितनी, जैसे मान लो एसटी कैटेगरी की आपकी मेरिट जैसी पिछले स्टेट से मान लो पिछली बार 40 की थी और आपने स्कोर 50 कर दिया है, मान लो आप एसटी से और आपके यहाँ की मेरिट 40 थी, आपने 50 कर दिया तो अच्छा स्कोर है। तो इस कंडीशन में आपको तुक्का लगाना चाहिए या नहीं, पहली बात ये। दूसरी बात, ये PAPER 2021 में आपको बताया 1/4 की माइनस मार्किंग है। कहने का मतलब अगर आप 5 क्वेश्चन पर तुक्का लगाते हैं, 5 क्वेश्चन पर तुक्का लगाते हैं और अगर एक भी सही होता है तो आपको नुकसान नहीं है। अगर आपने 5 पे तुक्के लगाए और एक अगर सही होता है तो आपको नुकसान नहीं है। क्यों? क्योंकि 4 की वजह से आपके एक नंबर कटेगा और पांचवें में एक नंबर आ गया है तो आपको नुकसान तो नहीं है। आप तो उसको वैसे ही छोड़ते तो इसकी बजाय नुकसान तो नहीं है। अगर 5 में से एक भी सही होता तो भी आपको नुकसान नहीं है। तो पहली कंडीशन इसमें समझिए। हाँ, इसके बाद में मान लीजिए आपके स्टेट की मेरिट 2018 में गई थी 75 और आपके 2021 के PAPER में नंबर बन रहे हैं चालीस। अब सीधी सी बात है कि आपके यहाँ से चालीस मिनट तो जाएगी नहीं, जब दो हज़ार अठारह में पिछहत्तर गई है तो सीधी सी बात है कि इससे एक दो दो चार नंबर नीचे हो सकती है या ऊपर, इतना नीचे तो नहीं हो सकती। तो इस कंडीशन में तो तुक्का मारना ही मारना है, ठीक है। तुक्के बाजू अगर आपके सौ में से चालीस नंबर आ रहे हैं और आपके स्टेट की पिछले साल की जो आप जिस कैटेगरी से बिलोंग करते हो उसकी मेरिट पिछहत्तर पे है, तो आपको तो तुक्का मारना ही मारना, क्योंकि आपका वैसे ही नंबर नहीं आना, तो कम से कम तुक्का तो मार लो। लेकिन अगर आपकी कैटेगरी की मेरिट मान लो पिछली बार बयालीस रही और आपके चालीस नंबर आ रहे, तो इस कंडीशन में तुक्का ना मारे भाई, इस कंडीशन में तुक्का नहीं मारे, क्या करे वो मैं बता रहा हूँ। तो अगर आपके PAPER में कहने का मतलब बहुत ज्यादा नंबर कम है और आपको ये विश्वास है कि इस नंबर से तो मेरिट में नाम नहीं बढ़ना, तो आप तुक्का लगा सकते हैं। लेकिन एक बात याद रखिए, PAPER अगर मान लो हार्ड होता है ना, PAPER बहुत ज्यादा हार्ड होता है और आपने तुक्के लगा लगा के गलत कर लिए तो फिर आपको नुकसान हो जाएगा, क्योंकि नॉर्मलाइजेशन से हार्ड PAPER में क्या होता है, नंबर बढ़ा दिए जाते हैं। तो इस बात का पूरा ध्यान रखें। अब मैं आपको बताता हूं, देखिए अब मान लीजिए कि आप दो हज़ार इक्कीस का PAPER दे रहे हैं, आपके पिचासी नंबर है जबकि पिछली मेरिट आपकी अस्सी, या मान लीजिए कि आपके पिछली मेरिट आप जिस कैटेगरी, मान लो आप जनरल कैटेगरी के और आपके अस्सी नंबर आते हैं, पिछली मेरिट भी आपकी अस्सी है, इस कंडीशन में आपको क्या करना चाहिए। अब आपके क्वेश्चन कितने बच गए बेटा, आप बोलोगे गुरुजी बीस क्वेश्चन बच गए। तो देखिए इन बीस क्वेश्चन में से कम से कम दस क्वेश्चन ऐसे होंगे जिसमें आपको फिफ्टी परसेंट लगता है कि ये दो तो आंसर नहीं हो सकते ऑप्शन में से। तो बेटा इन बीस क्वेश्चन में से वो दस क्वेश्चन या पांच क्वेश्चन या छह क्वेश्चन चुनिए जिनको आपको लगता है कि ये ऑप्शन के जो ए बी सी और डी है इनमें से दो तो ये शर्तिया ही नहीं होगा, या तो ए होगा बी होगा, ये हंड्रेड परसेंट है। तो इस कंडीशन में आपको तुक्का लगा लेना चाहिए, इस कंडीशन में आपको तुक्का लगा लेना चाहिए। क्यों? क्योंकि अगर आपका मान लीजिए आपने इस कंडीशन में पांच क्वेश्चन पर तुक्का लगाया और दो सही हो गए तो आप लगभग एक पॉइंट पच्चीस नंबर प्लस रहेंगे, माइनस में नहीं रहेंगे। मान लीजिए इस कंडीशन से आपने दस तुक्के लगाए और दस क्वेश्चन यानी दस तुक्कों में अगर आपके दो भी सही हुए तो भी आपको नुकसान तो नहीं है, और अगर तीन सही हो गए दस में से तो आपको एक नंबर फ्री का मिल गया भाई, ठीक है। तो यानी तुक्के का नुकसान नहीं होगा। लेकिन अब ये नहीं कि तुमने तुक्का लगाना शुरू किया, जैसे तुम्हारे साठ नंबर आए और तुमने आगे चालीस तुक्के लगा दिए, तो 40 तुक्के लगा दिए, मान लीजिए अगर इस 40 में से आपके अगर 10 सही हुए, 10 सही हुए तो आप जीत में हैं, तो फायदा है आपको कम से कम 3 से 3.5 नंबर का। लेकिन मान लीजिए कि इस 40 में से आपके 5 ही सही हुए, 40 में से अगर मानिए आपके 6 सही हुए, गलत कितने हो गए 34, और 34 की वजह से आपके कितने नंबर चले जाएंगे, 8 से ज्यादा, 8.5 नंबर, तो यानी 2.5 नंबर आप और माइनस में हो जाओगे। तो कहने का मतलब इतने तुक्के नहीं लगाने 40-45 तुक्का अगर लगाते भी हो तो मान लीजिए 100 क्वेश्चन का PAPER है, आपने इसमें से 60 या 70 अटेंड कर लिए हैं, तो आपको लगता है कि जो मैंने अटेंड किया वो बिल्कुल सही है। अब आपके मान लो क्वेश्चन बच गए 30, तो 30 में से अगर आप तुक्का लगाने की सोचते भी हो, आपको लगता है कि 60 नंबर से तो मेरा वैसे ही नंबर नहीं आना, तो मुझे कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा।